चलो भैया, फुल
कैश.
Cash, card, Paytm. Paytm भी नहीं, इधर लगा ना।
Paytm cash.
रात को कैश ही चलता है, दिन में भी कैश चलता है।
कार्ड.
चलो ठीक है, डालो, ये फुल करो।
3, 2, 1, go!
Hello दोस्तों, good morning. It's around 2:45 and today I am going to start my journey toward Shirdi. तो मेरे दिमाग में ऐसा आया कि क्यों ना एक सोलो राइड हो जाए। तो यहाँ से मैं अभी शिरडी जाने वाला हूँ। तो I wanted to complete this ride in single day. तो यहाँ से अराउंड मोर देन 1000 किलोमीटर्स है शिरडी। तो ऐसा लगा मुझे कि करना चाहिए। तो जनरली यहाँ से वहाँ का डिस्टेंस कवर करने में 17 से 18 आवर्स लगने का टाइम है, लेकिन मैं चाहता हूँ कि इसको जल्दी से जल्दी कंप्लीट कर पाऊँ। और देखते हैं, आप लोगों की दुआएं हैं कि कैसे इसको कंप्लीट करूँ मैं। और मुझे पता है कि काफ़ी टायर्ड होने वाला हूँ after that, so I will update you one by one कि कैसे मैंने ये जर्नी कंप्लीट किया है। तो अभी हाल फिलहाल में आपको मैं अपना एक मीटर दिखाना चाहता हूँ कि मेरा जर्नी जो है अभी आज संडे, और मेरा मीटर जो अभी है उसका पिक्चर आपको दिखा देता हूँ और आपको डिस्टेंस भी बताऊँगा कि कहाँ से कहाँ जाना है। तो अभी फर्स्ट मेरा जो स्टॉप रहेगा वो रहेगा टुमकुर। तो यहाँ से टुमकुर अराउंड 100 किलोमीटर्स के आसपास में है। तो it will take around 2 hours, क्योंकि Bangalore से अंदर से जाने में थोड़ा टाइम लगेगा। तो I will meet you there, bye bye. चलो भैया, full
Cash.
Cash, card, Paytm. Paytm भी नहीं, इधर लगा ना।
Paytm cash.
रात को कैश ही चलता है, दिन में भी कैश चलता है।
कार्ड.
चलो ठीक है, डालो, ये फुल करो।
Hello guys, unfortunately मुझे थोड़ा सा आगे आकर रोकना पड़ा क्योंकि ये पता नहीं कहाँ से गिरा है, मेरे गाड़ी का है या फिर कहीं और से पड़ा है। जैसे ही मैंने गाड़ी निकाला तो ये रास्ते में मेरी गाड़ी के नीचे आया या फिर नीचे गिरा है, नो आइडिया ब्रो। ऐसा तो नहीं है कि अनफॉर्चुनेटली ये कहीं से टूट कर गिर गया हो, निकल गया हो, ये पता नहीं, ऐसा कुछ लग नहीं रहा है, no idea. If you have comment about this तो मुझे बताइए कि क्या चीज़ हो सकती है। इसको मैं अपने पास में रख लेता हूँ अभी के लिए, देखते हैं क्या होता है, आगे चलते हैं, ट्रिप को बंद नहीं करते हैं। ये सेकंड टूल बॉक्स आ गया है और मुझे एक रास्ते में एक भाई भी मिला है जिसके बारे में बताऊंगा थोड़े टाइम बाद में। तो he is on bike, तो देखते हैं बाद में मिलते हैं टुमकुर में। तो बंदा आया है, वो भी चल रहा है उसी साइड में। तो I am happy now because I have got somebody to ride with me. <laughs> तीसरा गेट आ गया है, सो अभी देखते हैं और आगे जाने में बहुत टाइम है। ये चौथा टोल प्लाजा आ गया है भाई लोगों, इधर से निकलने का है क्या? नहीं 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 नहीं, हाँ है ना, this is for bikers only. गाड़ी टूटा पड़ा है। Hello guys, I have reached here Tumkur and one of new friend Mr. Ravi, he is going to Gujarat and very long journey is gonna complete.
Yeah.
I had planned to,
Yeah, it's very close to Maharashtra, na? Not much. <laughs>
so fortunately I have got new friend to give me company till Satara. Then we'll just move and we'll find our own way. Anyway, this was the fourth toll where we have stopped and देखते हैं कि कितना अभी टाइम लगेगा। But we came after this Tumkur, so let's see. Now the plan is to next plan is to reach Chitradurga.
Chitradurga.
Chitradurga, so it's around
From here, I think 70 kilometer, I think so.
70 kilometers. Hopefully we'll complete within a yeah.
Maybe 90, I think so. 1 hour.
So thank you, we'll meet there. Bye bye. अभी गाइस हमने स्टार्ट किया है वापस 5:05 पे Chitradurga is our next target and hopefully we will complete this in an hour. तो देखते हैं क्या होता है। ये पांचवा टोल प्लाजा अभी आया है, अभी देखते हैं और कितने टोल प्लाजा आते हैं। भाई भाई थोड़ा धीरे धीरे, ओके ओके, धुआं ही धुआं, अरे बाप रे धुआं ही धुआं। चलो, this is our second stop after Chitradurga. So we maintained speed between 100 and 110 because the highway between Tumkur and Chitradurga was awesome. So that was nice. And <laughs> now hopefully we will reach within an hour to Devanaguda, right? Devagura.
Next. After that we got to split.
So it's Devaraguda. <laughs> Devaraguda, right?
Devargowda.
Devaraguda. Then after that Hubli. So we have stopped here for 10 minutes. Then we will start our journey back. I'll meet you there. The time, bye bye. अभी सुबह भी हो गई है तो चलाने में कोई दिक्कत नहीं आ रही है। चलो ठीक है फिर, बाय बाय। छठा टोल दिखने को मिला भाई लोगों। अभी भी मंजिल बहुत दूर है, हम तो लगे पड़े हैं मंजिल पाने के लिए। चलो ठीक है, मिलते हैं आगे। सातवां टोल आ गया है, 7th number toll, Karve national highway. और ये आठवां टोल प्लाजा आ गया है। अभी भी थोड़ा बहुत दूर जाना है भाइयों। Yes, carry on. ये हुबली का टोल गेट आ गया है, एक और टोल गेट। बहुत सारे टोल गेट आने वाले भाई।
अभी बेलगांव के अंदर मैं रुका हूँ। यहाँ पे बारिश हो रही थी बहुत सारी, तो इसीलिए बीच बीच में बारिश हो रही थी, रुक रही थी। मैंने पीछे वाला जो डेस्टिनेशन था वो स्किप कर लिया। सो now directly मैंने सोचा कि बेलगाम ही चलते हैं। हुबली को मैंने स्किप किया क्योंकि वो साइड में था एंड 2 घंटे मैंने ऑलमोस्ट राइड किया। यहाँ से थोड़ी देर पहले पेट्रोल पंप पे रुका था मैं, वहाँ पे उन्होंने मेरे पैंट पर पेट्रोल गिरा दिया है, सो टैंक को ओवरफुल कर दिया। उसके बाद में जो पता है क्या होता है, फिर उसने पानी डाला एंड पानी डालकर थोड़ा सा गाड़ी को ठंडा भी किया। उसने बोला कि थोड़ा सफाई कर लेते हैं, ठीक है। Then अभी मेरा जो प्लान है नेक्स्ट कोल्हापुर रुकने का है। यहाँ से ऑलमोस्ट 110 किलोमीटर के आसपास में है। और अभी मैं एक्चुअली ब्रेकफास्ट यहाँ पे 11 बज गए हैं, ब्रेकफास्ट का टाइम तो नहीं है ये, फिर भी मैंने सोचा लॉन्ग डिस्टेंस कवर कर लेता हूँ। तो अभी ऑलमोस्ट मैंने 540 किलोमीटर्स Bangalore से कवर कर लिया है। तो ऑलमोस्ट हाफ एन आवर तो मेरा ऐसे ही चला गया क्योंकि यहाँ पर बहुत ट्रैफिक था एंड ये बीच में बारिश हो रहा है, तो मैं गाड़ी 80 से ऊपर दौड़ा भी नहीं पा रहा हूँ। <clears throat> Then अभी फाइनली thank God 5.5 घंटे में, सॉरी 6 घंटे में ऑलमोस्ट मैंने 511 किलोमीटर्स कंप्लीट किए थे। अभी देखता हूँ आगे कितना टाइम, अभी मुझे लग रहा है कि टाइम लगने वाला है क्योंकि बारिश स्टार्ट हो गई और let's see. तो आगे मिलता हूँ मैं खाना खाने के बाद में। Thank you and bye bye. These guys are going to Mahabaleshwar and they stopped me. They thought, okay, I am one of them. So carry on. Kini Patkar Naka, Kini Patkar Naka आ गया है भाई, एक और टोल। हाँ, hello guys, good afternoon. I have come forward now. तो मैं अभी कोल्हापुर से काफ़ी आगे निकल गया हूँ।
एंड अभी सतारा 70 किलोमीटर दूर है यहाँ से। सो अभी 1:15 हो रहे हैं, 1:20 हुए हैं। तो मेरा जो टोटल डिस्टेंस अभी कवर हुआ है वो हुआ है 790 के आसपास में। तो 9 घंटे हुए मुझे घर से निकले हुए। It's around 3 o'clock रात को निकला था। अभी 9 घंटे हुए। 9 घंटे में 700 kilometre I think I am running on time. तो ऐसा <laughs> मुझे ऐसा नहीं लग रहा था कि मैं कंप्लीट कर पाऊँगा 700 किलोमीटर 9 घंटे में। 9 घंटे में हो गया। अभी प्रॉब्लम ये हुआ कि यहाँ पे बारिश हो रही है, तो बहुत सारा बारिश का पानी गिरा हुआ रोड पे, तो अभी थोड़ा रुका हूँ and then going to drink this Red Bull. यहाँ से सतारा एंड अभी 300, मुझे ऐसा लगा 350 किलोमीटर और है जाना। तो 5 घंटे मान के चलो, 5-6 घंटे। तो मतलब कि अभी 1 बजे है तो 7 बजे तक ऐसा लग रहा है मुझे, 7-8 बजे तक पहुँच जाऊँगा मैं। देखता हूँ गाइस, आपकी जो दुआ है मेरे साथ में है तो यहाँ तक आ गया हूँ, आगे शिरडी तक भी पहुँच जाऊँगा। वहाँ जाके मैं आपको मिलता हूँ, तब तक के लिए बाय बाय। हेलो गाइस, अभी मैं सतारा पहुँच गया हूँ और इस बार जो है थोड़ा टाइम लगा पहुँचने में because बहुत रेन हो रहा था बीच में एंड मुझे ऑलमोस्ट 70-80 के आसपास में चलाना पड़ा। So almost it took 1 hour to reach here. अभी जो टाइम हो रहा है 2:40 हो रहे हैं। अभी यहाँ से मुझे कांडेगांव की ओर जाना है और थोड़ा टाइम लगेगा उधर भी। अभी तो बारिश नहीं लग रहा है, लेकिन बारिश था थोड़े टाइम पहले। <laughs> तो ना थोड़ा सा हल्का सा मुझे ऐसे लग रहा है इधर ये पेन हो रहा है because back की वजह से, लेकिन बाकी मैं थोड़ा भीगा भी था तो ऑफकोर्स ही बात है, भीगने के बाद में थोड़ा बॉडी जवाब देना शुरू कर लेता है। मिलता हूँ मैं बाद में, चलो bye bye. Train is coming, ये ट्रेन क्या सही दिख रही है यार। ये जो व्यू है, this view is awesome. यहाँ पे मुझे ऐसे लग रहा है कि एक फ़ोटो तो लेनी ही चाहिए भैया, एक फ़ोटो तो लेनी चाहिए। कितना खतरनाक शानदार लग रहा है यार। और सबसे बड़ी बात है वो ट्रेन जो जा रही है वो सबसे बढ़िया लग रही है यहाँ पे। ओह, अभी भैया खड़े हैं, अरे बाप रे, चार चार जने। क्या ओके गाइस, क्या जगह है यार ये, कितना अच्छा लैंडस्केप, बहुत ही बढ़िया नज़ारा है यहाँ पे।
मुझे तो गाड़ी रोक कर मेरा मन किया कि थोड़ा सा नज़ारा आपको भी दिखाऊं। तो यहाँ पे सारी जो ये हिल्स है सूखी है और बहुत ही अच्छी लग रही है, बहुत ही अच्छी। तो आप जब भी यहाँ से जाओ सतारा से काड़े गांव की साइड में, आपको ये रास्ते में मिलेगा। तो होपफुली यहाँ पे आओ, बढ़िया से फ़ोटो खींचो एंड then enjoy गो। अब है ये नज़ारा देखने के लिए, आप देखिए यहाँ पे, और कितना बढ़िया वैली दिख रहा है। ये जो लैंडस्लाइड्स है बहुत ही सुंदर दिख रहा है। अरे वाह यार, आधा लद्दाख तो मुझे इधर ही मिल गया। थोड़ा और ऊपर जाते हैं और देखते हैं कि भाई ऊपर क्या है। मेरी आवाज़ आ रही है कि नहीं आ रही है सबको? ये wow wow, this is awesome man, awesome, awesome means awesome. ये सारी वैलीज कहाँ देखने को मिल रही थी मुझे वहाँ Bangalore में। It is nice view point. Wow, point, I need to stop here, I need to stop here. Wow. Hello दोस्तों, अभी 5 बज रहे हैं मेरी घड़ी में। बहुत हल्ला है इधर, पीछे गाना चल रहा है। मैं यहाँ पे एक लॉज पर रुका हूँ कुछ स्नैक्स खाने के लिए। और अभी मैं यहाँ पर काड़े गांव पहुँच गया हूँ। काड़े गांव और सतारा के बीच का जो रोड है it's not good. 103 kilometre के लिए और 2 घंटे लग गए। मैं ऑलमोस्ट वहाँ से 3 बजे के आसपास में रवाना हुआ था, 5 बज रहे हैं। And it was hectic actually, बहुत ट्रैफिक भी है बीच में एंड आप 70 से ऊपर चलाना तो मुश्किल ही है। एंड इसके अलावा अभी मैं पहुंचने वाला हूँ शिरडी। अभी जो है 4 घंटे दिखा रहा है यहाँ से, तो 5 4, बाप रे, 4 मतलब ऑलमोस्ट 3 घंटे 44 मिनट, 180 किलोमीटर लगने वाले हैं भाई, 3:44 तो।
कौन सा हाईवे लूँगा तब जाके काम चलेगा, पता नहीं। बहुत ही टेढ़ा काम है अभी। अभी का जो है थोड़ा रास्ता मुझे लग रहा है कि पता नहीं, देखते हैं कैसा है। लेकिन ये रास्ता यार इतना मज़ा नहीं आया। अभी 3.5-4 घंटे लगने वाले हैं और फिर जाके कहीं पहुंचूंगा मैं। तो देखता हूँ जल्दी से जल्दी होने का चांस तो है। Let's see. Hello friends, कौन सी जगह है ये?
ए राउडी राउडी।
राउडी। राउडी। अभी मैं राउडी में रुका हूँ। यहाँ से शिरडी करीबन करीबन 60 किलोमीटर से है। सो बहुत ही ज़्यादा तकलीफ़ हुआ मुझे यहाँ पर। After Satara roads are not good at all. पता नहीं गूगल कहाँ कहाँ लेके जा रहा था। जो भी रोड्स आई बीच में टूटी फूटी एंड बहुत कंजेस्टेड रोड्स थी। इसके अलावा हाईवे भी मैंने देखे, हाईवे भी बहुत बिजी हाईवे दिखे आज। एनीवे अभी मुझे 9 बजेंगे शिरडी पहुंचते पहुंचते, ये तो पक्का है। और बारिश भी हुई है बीच में, और लोग जो है अपना जो लाइट है, जो डीपर है, उसका यूज़ ढंग से नहीं कर रहे हैं। इडियट जो है हमेशा अपना डीपर जो है स्ट्रेट रखेंगे, आगे वाले को कुछ भी दिखाई नहीं देता है। तो I cannot accelerate more than 60-70, उससे नीचे ही मेरा गाड़ी चल रहा है। तो इसलिए ये थोड़ा डिस्टेंस कवर करने में काफ़ी तकलीफ़ हुआ। बाकी ठीक है, चल रहा है, अभी क्या करें। टाइम लग गया। लगने का मेन रीज़न है कि रोड का condition after Satara horrible. So I will update you आगे पहुंचने के बाद में। तब तक के लिए बाय बाय। गाइस फाइनली यहाँ पे पहुँच ही गया। 9:30 हुआ है अभी। सो <laughs> थोड़ा सा लेट हो गया। Now just going to book a room here, then सुबह दर्शन करना पड़ेगा, जल्दी उठना पड़ेगा, मे बी 3 o'clock, उसके बाद में ही दर्शन होगा। तो अभी तो फ़िलहाल जाके सोना है, तो होटल बुक करने वाला हूँ अभी मैं। तो सुबह दर्शन करवाऊँगा मैं आपको भी। Let's see, तब तक के लिए stay tune, bye bye. Hello guys, good morning.
मैं अभी जस्ट थोड़ी देर पहले ही तैयार हुआ हूँ एंड अभी मैं दर्शन के लिए जाने वाला हूँ। और कल मैंने जैसा कि आपको बोला था कि मैं आपको दर्शन के लिए लेके चलूँगा, लेकिन ऐसा नहीं हो पाएगा क्योंकि कैमरा मोबाइल्स वहाँ पे अंदर अलाउ नहीं है। तो मैं भी कहीं टीवी स्क्रीन पे होगा तो वहाँ के दर्शन हो सकते हैं और you can watch online. I will give you link below कि कहाँ से ऑनलाइन आप देख सकते हैं। तो जिस होटल में मैं रुका हूँ वो रात को मैंने जस्ट 11-12 बजे बुक किया and then it's just for one night. तो double bed and with AC। तो आपको रूम जो है मिला है एक बंदे के लिए, मुझे जहाँ तक लगता है काफ़ी अच्छा है। एंड जैसा कि आप देख सकते हैं डबल बेड है यहाँ पे, साइड में वो हैंगर लगा हुआ है, इधर गेट है, इधर बाथरूम है, इधर टीवी है एंड then <laughs> मेरा जैकेट एंड हेलमेट। ओके, तो विंडो का भी यहाँ कर्टन्स लगा हुआ है। अब कुछ मैंने चीज़ें यहाँ पे ऑब्जर्व की when you book online, तो ओयो से अगर आप बुक करते हैं तो आपका बुक तो हो जाएगा, आसानी से हो जाएगा। रूम जो प्राइस है वो उसका लेवल भी कम रहेगा, लेकिन थोड़ा क्वालिटी में वो लोग कॉम्प्रोमाइज़ करते हैं। फूड का क्वालिटी, ब्रेकफास्ट उसमें लिखा रहता है, ब्रेकफास्ट आपको मिलेगा लेकिन okay average, and you will get sandwich mostly and paratha, that's it. उसके अलावा कुछ मिलने वाला नहीं है आपको ज़्यादा। दूसरी बात है जो सर्विस की, सर्विस भी आपको इतनी खास नहीं लगेगी। आपको every time you need to speak to the receptionist कि भाई ये मंगवा दो रूम में, वो मंगवा दो, वो तो पानी का बोतल मुझे नहीं मिला यहाँ पे। And then I did not get towel as well, तो वो भी मुझे बोल के मंगवाना पड़ा। So whenever you want to use any kind of service you always need to ask instead of कि यहाँ पे पहले से सेटअप होके पड़ा है, तो वैसा नहीं था। एंड अपार्ट फ्रॉम that मुझे जहाँ तक लगा इस एक्सपीरियंस है कि आपको अगर रूम बुक करना है तो शिरडी अगर आप आते हो then Shirdi मंदिर के जस्ट सामने वाले जो रूम्स है उसमें बुक करने से अच्छा है कि आप साइड में थोड़ा सा 1-2 किलोमीटर इस साइड में, 1-2 किलोमीटर उस साइड में आप रूम बुक करिए, ताकि आपको थोड़ा सस्ता भी मिलेगा एंड थोड़ा बार्गेन करने पे चल जाएगा। तो अभी ये जो रूम मुझे ऑलमोस्ट मिला है 950 के आसपास में मिला है, one night stay and with AC। इसके अलावा बहुत सारे लोग यहाँ पे घूमते भी आपके पीछे आएंगे, आपको बोलेंगे सर रूम चाहिए with AC without AC and then all that. So use your brain, read some reviews, उसके बाद में आपको जो होटल चूज़ करना है वो होटल चूज़ कीजिए। तो अगर आप चाहते हो कि भी विद AC 1000 rupees में अगर आपको मिल रहा है with breakfast. Wifi तो मैंने यूज़ किया नहीं, पता नहीं कौन सा वाईफाई है, maybe they might have free wifi. तो ठीक है। इसके अलावा अगर आपको 500 रुपये में मिलेंगे, 400 रुपये में मिलेंगे एंड वहाँ पे उनका धर्मशाला भी है, वहाँ पे आप जाके वहाँ पे भी रूम बुक कर सकते हैं। तो it's up to you, it's up to your choice. But मुझे ठीक लगा अभी without disturbance I wanted to sleep here because the long journey, तो इसलिए ठीक था, that's okay. ज़्यादा स्पेंड भी नहीं करना था मुझे। Thank you guys, bye bye. अभी शिरडी साईं बाबा के दर्शन तो हो गए हैं। दर्शन करने में मुझे एटलीस्ट 2.5 घंटे लाइन में खड़ा रहना पड़ा, तब जाके दर्शन हुए हैं। तो देखा आसपास में थोड़ा सा मार्केट घूम लिया। अभी यहाँ पर 3:10 हो रहे हैं। तो अभी मैं अपना जर्नी पुणे की साइड में स्टार्ट कर रहा हूँ। सो पुणे यहाँ से 200 किलोमीटर के आसपास में है और अभी टाइम जो बता रहा है मुझे 4.5 से 5 घंटे लगने वाला है। तो देखते हैं मौसम के अकॉर्डिंग, मैं चाहता हूँ 8 बजे से पहले पहले मैं वहाँ पहुँच जाऊँ। तो I will catch you there, तब तक के लिए बाय बाय।